Welcome to Mastermind Of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of GK में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बिहार पुलिस की जो नई vacancy आने वाली है उसके लिए जीके जीएस का टोटल 50 महत्वपूर्ण सवाल को देखेंगे, तो पूरा वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। और आप लोग लाइव क्लास का डिमांड कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो जल्द ही लाइव क्लास मैं आऊँगा, उसका नोटिफिकेशन, उसका टाइमिंग मैं पहले बता दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो स्टूडेंट पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखिए नया सिलेबस है जो फ्रेंड्स, उसी के हिसाब से पूरा जीके जीएस है, तो पूरा वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। आज का पहला सवाल आप लोग के सामने है। देखिए मैं समय दूंगा फ्रेंड्स, आप लोग गेस करते चलिए करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है। गांधी जी ने निम्नलिखित में से किस पर बल दिया, ठीक है, तो किस पे बल दिया, ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा गेस करें सभी लोग। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। गांधी जी ने राजनीति का आध्यात्मिकरण, राजनीति का धार्मिकरण, राजनीति का विकेंद्रीकरण सभी पे बल दिया था, इसलिए करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सवाल नंबर दो देखिए आप लोग के सामने है कि भारतीय संविधान स्पष्टतः प्रेस की स्वतंत्रता की व्यवस्था नहीं करता, परंतु यह स्वतंत्रता अंतर्निहित है अनुच्छेद, किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में? तो दो का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है, यानी उन्नीस का ए या उन्नीस का क में है, तो दूसरा का correct answer option number A हो जाएगा। तीसरा नंबर सवाल देखिए, अकबर ने कब जजिया कर की समाप्ति की? देखिए फ्रेंड्स जजिया कर से संबंधित एक प्रश्न पूछा जाता है, मैं बार बार आप लोग को बताते रहता हूं कि देखिए इससे दो तीन सवाल बनता है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा कि सबसे पहले जजिया कर किसने शुरू किया था, तो मोहम्मद बिन कासिम ने शुरू किया था। ब्राह्मणों पर जजिया कर किसने लगाया था, तो फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। और जजिया कर को समाप्त किसने किया था, तो अकबर ने किया था, ठीक है। कब किया था फ्रेंड्स ये आपको पूछा जा रहा है, तो तीन का correct answer option number B होगा आपका, पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में अकबर ने जजिया कर को समाप्त कर दिया था, ठीक है, option number B correct answer होगा। पुनः इसको किसने चालू किया था, तो औरंगजेब ने किया था, तो सभी को याद रखिएगा। तो तीन का सवाल क्या था है फ्रेंड्स आप आपका कि अकबर ने जजिया कर को समाप्त कब किया, यही ना, तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में इन्होंने समाप्त किया था। चौथा नंबर, महात्मा बुद्ध का संबंध किससे है, तो चार का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो देखिए महात्मा बुद्ध का संबंध किससे है फ्रेंड्स, तो देखिए महात्मा बुद्ध है जो का, का संबंध है किससे होगा, मल, ज्ञात्रिक या शाक्य या कोलिय। तो चार का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये शाक्य कुल से संबंधित थे, ज्ञात्रिक से महावीर भगवान थे। तो गौतम बुद्ध का जो शाक्य गणराज के क्षत्रिय थे और महावीर थे जो फ्रेंड्स वो ज्ञात्रिक कुल के क्षत्रिय थे। तो आपका जो महात्मा बुद्ध थे किससे थे, किसके थे? तो शाक्य कुल के क्षत्रिय थे। और जबकि महावीर भगवान के बारे में पूछा जाएगा तो ज्ञात्रिक हो जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए पांचवा नंबर सवाल को देखते हैं। पांचवा नंबर सवाल आपका है हिस्टोरिका के लेखक हैं, ठीक है, बहुत बार पढ़ाए हैं फ्रेंड्स, हिस्टोरिका के लेखक कौन है? तो पांच का गेस कीजिएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो पांच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका हिस्टोरिका है ना, तो हेरोडोटस, जिसे इतिहास का पिता भी कहा जाता है। इतिहास का जनक हेरोडोटस ने हिस्टोरिका नामक पुस्तक लिखी है फ्रेंड्स। और मेगास्थीज ने क्या लिखा है? तो इंडिका नामक लिखा है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। इंडिका का लेखक मेगास्थनीज हो जाएगा फ्रेंड्स। और एक है फ्रेंड्स आपका नेचुरल हिस्टोरिका, नेचुरल हिस्टोरिका का रहेगा तो उसका हो जाएगा प्लिनी हो जाएगा, ये सभी लोग याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल छह नंबर सवाल को देखते हैं। छह नंबर, सल्तनत काल में किस भाषा को राजभाषा स्टेट लैंग्वेज का दर्जा दिया गया था? किस काल में? तो आपका सल्तनत काल में। तो छह का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका, फारसी को दिया गया था। किसको? फारसी को। तो छह का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। सातवां सवाल नंबर सवाल देखें कि ईरानी पत्ती सिजदा की शुरुआत किसने की थी? ठीक है, सिजदा और पाबोस दोनों था फ्रेंड्स, उसका शुरुआत किसने किया था? तो सात का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो सात का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बलबन के द्वारा ये सिजदा प्रथा की शुरुआत की गई थी, ठीक है। बलबन ने ईरानी प्रथा सिजदा एवं पाबोस, उसका नाम क्या है फ्रेंड्स? एक पाबोस, दोनों को याद रखिएगा, ठीक है, इस तरह से है पाबोस, सॉरी क्योंकि सिस्टम से वीडियो बना रहे हैं फ्रेंड्स तो अभी इस पर हाथ नहीं बैठा है इसलिए बढ़िया से लिखा नहीं रहा है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं? पाबोस, यानी सिजदा और पाबोस। एक मिनट फ्रेंड्स, तो एक तो हो गया फ्रेंड्स आपका क्या हो गया, सिजदा हो गया, और दूसरा क्या था उसको पाबोस कहते हैं, ठीक है, पाबोस। दूसरा को क्या कहते हैं? पाबोस, ठीक है। ये दोनों प्रथा की शुरुआत किसने किया था? तो आपका बलबन ने किया था। तो सभी लोग याद रखेंगे फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा कि सिजदा, सिजदा की शुरुआत किसने किया था फ्रेंड्स? तो आपका बलबन ने किया था सिजदा का शुरुआत, और पाबोस का भी। अगला सवाल को देखते हैं। देखिए इसमें जो और है फ्रेंड्स, जैसे इसमें से मोहम्मद बिन तुगलक है, तो देखिए मोहम्मद बिन तुगलक से संबंधित एक प्रश्न पूछा जाता है कि सांकेतिक मुद्रा किसने चलाया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने आपका आ, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था, ठीक है फ्रेंड्स। रजिया के बारे में तो आप लोग जानते होंगे, रजिया है जो पहली मुस्लिम महिला शासका थी। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रथम, प्रथम मुस्लिम महिला शासका कौन है फ्रेंड्स? तो आपका रजिया जी हो जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर ईरानी पत्ती सिजदा की शुरुआत किसने किया था? तो बलबन ने किया था। सात का करेक्ट आंसर ये हो गया। आठ नंबर सवाल को देखें कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। देखिए सभी क्वेश्चन है ना फ्रेंड्स, बिल्कुल बिहार पुलिस के जो सिलेबस है ना उसी के हिसाब से है, तो सभी को अभी से आप, आप लोग पढ़ते चलिएगा। और इसका पीडीएफ ये सब चाहिए फ्रेंड्स तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल मैं बार बार बोलता हूँ, टेलीग्राम चैनल आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। जीके मास्टरमाइंड टेलीग्राम चैनल में जाकर के सर्च करिएगा तो सरस्वती माता जी का फोटो लगा हुआ है, वो वहाँ से अपलोड कर लीजिएगा, नहीं तो इसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। आठ का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? आठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, हरिपुरा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी? तो आपका हरिपुरा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स दो बार उसके बने थे, एक त्रिपुरी में बने थे, एक हरिपुरा में। तो हरिपुरा में जो हुआ था फ्रेंड्स ये हुआ था, कब हुआ था? ये उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ था। सभी डेट, सभी लोग डेट याद रखिएगा। उन्नीस सौ अड़तीस में जो हुआ था त्रिपुरा हरिपुरा का अधिवेशन, उसमें है जो सुभाष चंद्र बोस है जो इसके अध्यक्ष चुने गए थे। और दूसरा बार है जो फ्रेंड्स आपका दूसरा बार में चुने गए थे वो त्रिपुरी में चुने गए थे, वो उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था। दूसरी बार जो चुने गए थे तो उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था, त्रिपुरी में चुने गए थे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हरिपुरा। ईस्वी याद रखिएगा फ्रेंड्स अठारह उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में, और दूसरी त्रिपुरी में जो चुने गए थे तो उन्नीस सौ उनचालीस में। त्रिपुरी में क्या मतभेद हुआ था, तब बाद में सुभाष चंद्र बोस है ना जो अध्यक्ष पद से क्या है जो इस्तीफा दे दिए थे, ठीक है, बाद में वो क्या किए थे, इस्तीफा दे दिए थे। तो उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया था, ये बात आप लोग याद रखिएगा। तो आठ नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नौ नंबर सवाल देखें कि जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है तो ऐसी स्थिति कहलाती है, क्या कहलाती है? नौ नंबर सवाल का, तो नौ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर चंद्रमा का पृथ्वी के निकट होना उपभू एवं दूर होना अपभू कहलाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर चंद्रमा, जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है, चंद्रमा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है, ये क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे याद कर लीजिएगा। कह रहा है कि जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है तो उसे क्या कहते हैं, उपभू कहते हैं। और जब सबसे दूर होता है फ्रेंड्स तो उसको क्या कहते हैं, उसको अपभू कहते हैं, ठीक है। तो उपभू और अपभू दोनों याद रखिएगा। पुनः एक बार मैं रिपीट करूंगा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है तो उसे उपभू कहते हैं और जब से सबसे दूर होता है तो उसे अपभू कहते हैं, सभी लोग याद रखेंगे। दस नंबर सवाल देखें, राज्यसभा के वर्तमान महासचिव कौन है? दस का, दस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका, प्रमोद चंद्र मोदी है जो राज्यसभा के वर्तमान महासचिव हैं। ग्यारह नंबर सवाल को देखिए, ग्यारह नंबर सवाल आप लोग के सामने है फ्रेंड्स कि समुद्र तटों को कचरा मुक्त करने हेतु पुनीत सागर अभियान किस संगठन ने चलाया है? ये पुनीत सागर अभियान है जो किसके द्वारा चलाया जा रहा है फ्रेंड्स? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्यारह का ऑप्शन नंबर डी, एनसीसी के द्वारा चलाया जा रहा है, ठीक है। बारह नंबर सवाल को देखेंगे। बारह नंबर सवाल है, विश्व बैंक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो बारह का जो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स गेस कीजिए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बारह का डी हो जाएगा, ठीक है। बारह का डी उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में विश्व बैंक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में। देखिए ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में लिया गया निर्णय के आधार पर जुलाई 1944 ईस्वी में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एवं विश्व बैंक की स्थापना हुई थी। विश्व बैंक के मुख्यालय कहाँ है फ्रेंड्स? तो आपका वाशिंगटन डीसी में पड़ता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, अक्षांश का तात्पर्य क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, तेरह नंबर सवाल, अक्षांश का तात्पर्य क्या है? तो तेरह का correct answer option number D होगा, ग्लोब पर विषुवत रेखा के समानांतर उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में खींची गई रेखा को क्या कहते हैं? अक्षांश रेखा कहते हैं। देखिए अक्षांश रेखा जो इस तरह से खींचा रहता है, मान लीजिए कि आपका एक ग्लोब है फ्रेंड्स, ठीक है, ये मान लीजिए आपका ग्लोब है, तो देखिए अक्षांश रेखा है जो आपका इस तरह से खींचा रहेगा, जो अक्षांश रेखा रहेगा, और जो इस तरह से रहता है फ्रेंड्स आपका वर्टिकल रहता है इस तरह से, इस ये, ये रेखा होता है जो देशांतर रेखा होता है, ठीक है, तो समझ गए होंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा जो आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि ग्लोब पर विषुवत रेखा के समानांतर उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में खींची गई रेखा अक्षांश रेखा हो जाएगा, ठीक है। समानांतर उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में खींची गई रेखा क्या हो जाएगा, अक्षांश रेखा हो जाएगा। तो सवाल नंबर तेरह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ग्लोब पर विषुवत रेखा के समानांतर उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में खींची गई रेखा का क्या कहते होता है, अक्षांश रेखा होता है, ठीक है। देशांतर रेखा होता है जो फ्रेंड्स आपका इस तरह से होता है, अभी मैंने बताया देशांतर, देशांतर रेखा रहेगा जो इस तरह से रहेगा ग्लोब में, ठीक है। अब जबकि फ्रेंड्स आपका अक्षांश रेखा रहेगा, जो अक्षांश रेखा रहेगा वो किस तरह से रहेगा, ऐसे रहेगा, ठीक है। तो तेरह नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, correct answer option number D हो जाएगा। चौदह नंबर सवाल को देखिए, चौदह नंबर सवाल है पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, तो पृथ्वी अपनी धुरी पर किस तरह से घूमती है? तो देखिए पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है, एक ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा चौदह का, ठीक है। पृथ्वी जो अपनी धुरी पर पश्चिम से पूरब घूमती है। अगला सवाल लेते हैं, पंद्रह नंबर सवाल को देखते हैं। पंद्रह नंबर है कार्ल मार्क्स किस देश का निवासी था? तो पंद्रह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ये जर्मनी का रहने वाला था, ठीक है। दास कैपिटल नामक बुक इसने कार्ल मार्क्स नहीं लिखा था। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पंद्रह का। सोलह नंबर सवाल को देखिए कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग स्वीकार की गई? तो सोलह का correct answer option number C Lahore अधिवेशन उनतीस में एक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्रह नंबर, भारत के प्रधानमंत्री क्या होता है? सत्रह का सत्रह का करेक्ट आंसर होगा भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है। भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है फ्रेंड्स। अनुच्छेद 75 के आधार पर लोकसभा के बहुमत दल के नेता को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त करता है, ठीक है। राष्ट्र प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। और कितने? अनुच्छेद 75 के अनुसार लोकसभा के बहुमत दल के नेता को करता है। 18 नंबर सवाल, लोकतंत्र शासन की सफलता के लिए आवश्यक है, ठीक है। 18 का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो लोकतंत्र शासन की सफलता के लिए आवश्यक तो शिक्षित जनता भी जरूरी है, आर्थिक समानता भी जरूरी है और नागरिक स्वतंत्रता भी जरूरी है, ठीक है। तो इसका correct answer option number D हो जाएगा। अगला सवाल को लेते हैं, सोशल कॉन्ट्रैक्ट। सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट किसके द्वारा लिखा गया था? तो उन्नीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन डी नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ठीक है। किसके द्वारा? तो रूसो के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। किसके द्वारा? उन्नीस का तो सी। सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक रूसो के द्वारा लिखा गया था, याद रखेंगे सभी लोग। डिवाइन कॉमेडी एक पूछा जाता है फ्रेंड्स, तो डिवाइन कॉमेडी का लेखक कौन है? तो उसका दांते है, याद रखेंगे सभी लोग, डिवाइन कॉमेडी के दांते हैं। ये क्वेश्चन भी आपको पूछा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया आपका रूसो, सोशल कॉन्ट्रैक्ट। बीस नंबर सवाल को देखिए, बीस नंबर सवाल है, भारत के मानक समय का या मोतर नहीं गुजरता है, तो कहाँ से होकर नहीं गुजरता है? तो बीस का correct answer option number A Maharashtra से नहीं गुजरता है, बाकी आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश से गुजरता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। इक्कीस नंबर सवाल, निम्नलिखित में से किस स्थान पर, इक्कीस नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे कम वर्षा, कम वार्षिक वर्षा होती है? तो इक्कीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स लेह लद्दाख में जो वार्षिक वर्षा कम होती है। बाईस नंबर सवाल को देखें, प्राचीन वैशाली नगर को वर्तमान में किस नाम से पुकारते हैं? बाईस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हाजीपुर, ठीक है। प्राचीन वैशाली नगर को वर्तमान में किस नाम से पुकारते हैं? तो वर्तमान में इसे हाजीपुर कहा जाता है, ठीक है। प्राचीन में वैशाली नगर था लेकिन अभी हाजीपुर। तेईस नंबर सवाल को देखिए, पटना स्थित सदाकत आश्रम की स्थापना किसने की? तेईस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा, गेस करिएगा। सदाकत आश्रम है जो आपका आ, मज मजहरुल हक के द्वारा किया गया था, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर सवाल को देखिए, बिहार में विद्युत ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? चौबीस का करेक्ट आंसर है, देखिए बिहार में जो विद्युत ऊर्जा उत्पादन होता है उसका मुख्य स्रोत गेस करें आप लोग, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका क्या, ताप विद्युत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस नंबर, बंग, बिहार बंगाल से कब पृथक हुआ था? पच्चीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या हुआ, फटाफट गेस करें आप लोग, तो आपका पच्चीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। उन्नीस सौ बारह ईस्वी का करेक्ट आंसर होगा। छब्बीस नंबर, मृदा संरक्षण वह प्रक्रम है जिसमें क्या होता है? बहुत अच्छा सवाल है, एक भी क्वेश्चन स्किप करने लायक नहीं है फ्रेंड्स, सभी है जो बिल्कुल एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन है और बिहार पुलिस की जो नई vacancy है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ साथ और भी प्रतियोगिता परीक्षा सभी में ये सब काम करेंगे। छब्बीस का correct answer option number D होगा फ्रेंड्स, मृदा को नुकसान से सुरक्षित किया जाता है। मृदा मतलब मिट्टी होता है, ठीक है। तो मृदा संरक्षण का मतलब क्या होता है, उसका बचाव करना होता है, सुरक्षित करना, option number D correct answer होगा। सत्ताईस नंबर सवाल को देखें, टेरारेसा का प्रा प्रारूपिक विकास उस भूभाग में होता है जिसमें, टेरारेसा का आप लोग नाम सुने होंगे, तो कहाँ पर इसका विकास होता है? जहाँ पे चूना पत्थर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल देखिए फ्रेंड्स, अगला सवाल आपका है, अगला सवाल आपका है अवसादी शैलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अवसादी शैलों के लिए 28 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ये शैलें स्तरों में निक्षेपित होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बाकी ये सभी है जो फ्रेंड्स आपका गलत है, बाकी ये सब ऑप्शन है जो आपका गलत है, करेक्ट ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। अवसादी शैले के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन से ये शैलो स्तरों में निक्षेपित होता है? देखिए जीवाश्म में भी पाया जाता है फ्रेंड्स, यही अवसादी शैलों में ही पाया जाता है। उनतीस नंबर सवाल को देखिए, भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है जिसका कारण है। उनतीस का correct answer option number A हो जाएगा फ्रेंड्स की स्थल तथा समुद्र का विभेदी तापन। तीस नंबर सवाल देखिए, तीस नंबर भारत की मुख्य भूमि का तट रेखा है, तो भारत की मुख्य भूमि का तट रेखा है फ्रेंड्स कितनी है? तो आपका तीस नंबर सवाल का correct answer option number B हो जाएगा फ्रेंड्स, कितना? इकसठ सौ किलोमीटर लंबी है। भारत की मुख्य भूमि का जो तटीय रेखा है उसका लंबाई कितना है? तो इकसठ सौ किलोमीटर है। इकतीस नंबर सवाल, नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है, तो नकदी फसल में कौन सा सम्मिलित नहीं है फ्रेंड्स? तो इकतीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, गेहूं है जो फ्रेंड्स नहीं होगा, ये रबी फसल के अंतर्गत आता है, नकदी फसल के अंतर्गत नहीं है। नकदी फसल के अंतर्गत जूट, कपास, गन्ना आता है, जिसे बेच करके किसान है क्या फ्रेंड्स नगद उपार्जन करते हैं। तो गेहूँ है जो इसका करेक्ट आंसर होगा, रबी नकदी फसल के अंतर्गत नहीं आता है। गेहूँ अगर पूछा जाए तो रबी फसल के अंतर्गत आता है, गेहूँ, सरसों, चना, ये सभी। बत्तीस नंबर सवाल है, फिनलैंड की संसद क्या कहलाती है? तो बत्तीस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, फिनलैंड की संसद है जो फ्रेंड्स संसद ही कहलाता है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तैंतीस नंबर सवाल देखिए, भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ लगा था? तो तैंतीस का करेक्ट आंसर होगा ये आपका सिंदरी में लगा था। भारत का प्रथम नाइट्रोजन युक्त खाद बनाना कारखाना उन्नीस सौ कितना में, इक्यावन में हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स, कितना में हुआ था? तो उन्नीस सौ कितना इक्यावन में ही आपका इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, सिंदरी में स्थापित किया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तैंतीस का। चौंतीस नंबर सवाल को देखिए, चौंतीस नंबर, साफ रातें बादलों वाली रातों की अपेक्षा अधिक ठंड होती है, इसका कारण क्या है? तो चौंतीस का करेक्ट आंसर होगा विकिरण के कारण ऐसा होता है, ठीक है, साफ रातें बादलों वाली रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है, इसका मुख्य रीजन है जो आपका विकिरण के कारण होता है। पैंतीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से किस युग्म का मिलान सही है? पैंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा गेस कीजिएगा। तो भूमध्य रेखीय क्षेत्र, गर्मी की वर्षा, भूमध्य रेखीय क्षेत्र गरज के साथ वर्षा मध्याह्न में। फिर है मानसूनी क्षेत्र सारे साल भारी वर्षा, मरुस्थलीय क्षेत्र जाड़े की वर्षा नहीं, सभी इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी है जो सही होगा। निम्नलिखित में मिलान सही है तो देखिए भूमध्य भूमध्यरेखीय क्षेत्र जो विषुवतीय क्षेत्र कहते हैं जिसे, वहाँ पर गरज के साथ वर्षा होती है तेजी में, ठीक है फ्रेंड्स, ज़्यादा वर्षा होती है, तो ये बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छत्तीस नंबर सवाल को देखिए कि भारतीय संविधान को अपनाया गया था, ठीक है, तो भारतीय संविधान को जो अपनाया गया था फ्रेंड्स किसके द्वारा अपनाया गया था, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। भारतीय संविधान का निर्माण संविधान सभा के द्वारा किया गया था और ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को संविधान सभा इसे अपनाया था। कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया था, ये भी आप लोग याद रखेंगे। सैंतीस नंबर सवाल है, भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकारों का वर्णन है। तो देखिए संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 तक में भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकारों का वर्णन है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सैंतीस का ये हो जाएगा। अड़तीस नंबर सवाल को देखिए, न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ यह है कि सर्वोच्च न्यायालय क्या करता है। अड़तीस का सी होगा फ्रेंड्स, अपने निर्णय की समालोचन कर सकता है, ये है ना, न्याय न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ यही होता है कि जो अपने न्याय दे दिया है उसका समालोचन कर सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी अड़तीस का करेक्ट आंसर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ यही होता है कि सर्वोच्च न्यायालय है जो अपने निर्णय की, जो अपना निर्णय ऑलरेडी पहले दे चुका है उसका समालोचन पुनः कर सकता है। उनचालीस नंबर सवाल, भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि, तो किस पर आधारित है कि जनता को सरकार को चुनने तथा बदलने का अधिकार है, ये होगा ना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारत में प्रजातंत्र तथ्य पर आधारित है क्यों कि फ्रेंड्स जनता को सरकार को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। चालीस नंबर सवाल को देखिए, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ती है? तो सिंधी सभ्यता है, सिंधु सभ्यता है जो फ्रेंड्स आपका हो जाएगा आद्य ऐतिहासिक काल युग में पड़ता है। सिंधु सभ्यता इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं, वो आपका आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आएगा, पड़ती है। तो 40 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। और ये क्वेश्चन है जो फ्रेंड्स बिल्कुल भी भी आई क्वेश्चन है, ठीक है, या इसी टाइप का क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, तो याद रखिए ये आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स, इकतालीस नंबर, गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र किस पुस्तक में मिलता है? तो गायत्री मंत्र इकतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा, गेस करें आप लोग, तो हो जाएगा correct answer option number C Rigveda में। बयालीस नंबर सवाल को देखिए, किस शासक वंश ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए थे? बयालीस का, तो बयालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा जो ब्राह्मणों को दान दिए थे फ्रेंड्स ग्राम, वो आपका गुप्त वंश हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। किस शासक वंश ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए थे? तो गुप्त वंश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तैंतालीस नंबर सवाल को देखिए कि किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई थी? तो तैंतालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स खालसा है ना, खालसा भूमि का विकसित हुई थी आपका अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, खिलजी के आपका correct answer option number B हो जाएगा। किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई थी? तो अलाउद्दीन खिलजी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौवालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि सल्तनत काल के सिक्के टंका सक ससक गाने, ठीक है, ससक गने एवं जीतल किन धातुओं के बने थे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स चौवालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, चांदी, चांदी तांबा। देखिए संतलत काल के सिक्के टंका किससे बना था? तो टांका जो चांदी का था फ्रेंड्स, और ससगनी भी थे जो आपका चांदी का था, और जीतल था जो फिर किसका था? तो तांबा का था। देखिए इस, इस सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो सभी याद रखिए टंका चांदी का था, ससगनी भी चांदी का, जीतल था तांबा का था। पैंतालीस नंबर सवाल, पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? ठीक है, पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था फ्रेंड्स? तो देखिए क्वेश्चन भी पहले बता चुका हूं, उसकी सैन्य कुशलता के कारण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, उसकी सैन्य कुशलता। नहीं तो फ्रेंड्स इसका देखिए पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था, इसका क्वेश्चन मैं बताया था फ्रेंड्स, लेकिन इसमें आप तुगलकनामा पद्धति भी दिया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए अगर तुगलकनामा पद्धति नहीं रहता फ्रेंड्स तो ये होता है, इसमें आपका तुगलकनामा पद्धति भी हो सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने तुगलकनामा युद्ध नीति के द्वारा ही इब्राहिम लोदी को पराजित किया था, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये देखिए इसका करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है, तो आपका तुगलकनामा पद्धति हो जाएगा, सॉरी, ठीक है, समझ गए फ्रेंड्स। इसमें तुगलकनामा पद्धति दिया है ना, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पंद्रह सौ छब्बीस में इब्राहिम लोदी को हराया था, तो इसमें बाबर ने है जो सैन्य कुशल तो था ही उसके पास, लेकिन ये पद्धति जो अपनाया था तुगलकनामा पद्धति अपनाया था। और बाबर ने फ्रेंड्स इब्राहिम लोदी के पानीपत के प्रथम युद्ध में ही प्रथम बार है जो आपका तोप का भी प्रयोग किया था। तो पैंतालीस का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, तुगलकनामा पद्धति। अब देखिए फ्रेंड्स छियालीस नंबर सवाल को देखते हैं। एक मिनट फ्रेंड्स, थोड़ा सेटिंग में थी हो रहा है, एक मिनट फ्रेंड्स होल्ड कीजिएगा। तो इस सिस्टम पर आज पहली बार इससे ऑफलाइन वीडियो अप कर रहा हूँ फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा सेटिंग में दिक्कत हो रही है, बाद में सब ठीक हो जाएगा। हम लोग कहाँ देख लिए थे फ्रेंड्स, छियालीस तक देख लिए थे ना, पैंतालीस तक देख लिए थे ना, अब छियालीस से देखेंगे। चलिए एक मिनट फ्रेंड्स होल्ड कीजिएगा थोड़ा सा। चलिए यहाँ से काम हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है।
एक मिनट फ्रेंड्स, इसका जो सेटिंग है बोल्ड नहीं हो रहा है। चलिए फ्रेंड्स यहाँ से कर लेते हैं, दिख तो रहा है आपको लोग को। चलिए यहाँ से कर लेते हैं। छियालीस चार क्वेश्चन और मात्र है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए यहाँ से कर लेते हैं। तो छियालीस नंबर क्वेश्चन आपका क्या है फ्रेंड्स? छियालीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय रेल ने किस नाम से एक स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली का परीक्षण किया है? छियालीस नंबर क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? तो छियालीस नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। छियालीस नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका कवच हो जाएगा, ठीक है। सैंतालीस नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पाँच नवंबर को केदारनाथ धाम में किस प्रसिद्ध गुरु की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो देखिए आपका सैंतालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा फ्रेंड्स, आदि शंकराचार्य की। अड़तालीस नंबर सवाल को देखें, अड़तालीस नंबर सवाल आपका है, अड़तालीस नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स, यूपीएससी के नए चेयरमैन कौन बने हैं? अड़तालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर है डॉक्टर मनोज सोनी है जो यूपीएससी के नए चेयरमैन बने। उनचास नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से किसके जन्म दिवस को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा की गई है? उनचास का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका option number A Birsa Munda. पचास नंबर सवाल को देखिए, विश्व संगठन ने किस महाद्वीप को पोलियो वायरस मुक्त घोषित किया है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, तो ये अफ्रीका को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपका देखिए पचास प्रश्न थे जो आपका फ्रेंड्स बिहार पुलिस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।